हेलो दोस्तों मेरे नाम मिसेस मलिक है इस वीडियो में हम लोग डिसकस करने वाले हैं VLAN में से ports को dynamically कैसे remove कर सकते हैं VLAN में से ports को dynamically remove करने का advantage ये है कि आप एक साथ ही multiple port को या दो या दो से अधिक ज़ादा port को आप एक ही साथ VLAN में से remove कर सकते हैं वो कैसे करते हैं ये देखे जरा सबसे पहले आप switch को access कीजिए आप enable command यूज कीजिए user mode से privilege mode में जाने के लिए show space vlan command यूज करते हैं vlan की configuration को check करने के लिए ये देखें यहाँ पर third vlan जो की हमने बनाया हुआ है wishes के नाम से जिसमें मैंने fast ethernet 0 slash 4 से लेकर fast ethernet 0 slash 10 तक ये सबी ports एड़ कराये हुए है तो अब अगर मुझे इन सबी ports को एक साथ इस vlan में से remove करना है तो इसके लिए हम लोग use करते हैं dynamically method वो कैसे करते हैं ये देखे जरा सबसे पहले आप privilege mode से configure mode में चलिए with the help of configure terminal type करके enter की press कीजिए और यहां पर आप देख सकते कि हम लोग configure mode में आ चुके हैं और यहां पर एक command यूज कीजिए interface range fast ethernet 0 slash 4 से लेकर hyphen और last number of port ठीक है type करके just enter की press कीजिए और यहां पर command यूज कीजिए switch port access vlan और जिस vlan में से आप remove करना चाहते हैं third vlan और इस command से just पहले आप no use कर लीजिए ठीक है तो ports को remove करने के लिए यहां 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 पर हम लोग कमांड यूज करेंगे तो इस तरह दोस्तों हम लोग vlan में से multiple ports को dynamically remove कर सकते हैं कि अजाए में से खुआ अजा़ लोग कि अजाए फंग नग झाल झाल